Hello my dear students, uh, welcome back to my class. It's Ajay Guleria here back with another video on 10 plus 2 Computer Science. जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो अपने लेटेस्ट वीडियोस में server side scripting language that is PHP उसको हम डिटेल में स्टडी कर रहे हैं। पिछले कुछ एक सेक्शंस में भी हमने इसके कुछ एक इम्पोर्टेंट और बेसिक जो टॉपिक हैं उनको कवर किया था। अगर आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखे हैं तो आप पहले जाकर उनको देख लें, फिर इस वीडियो के ऊपर आएँ। तो आज इस वीडियो में हम PHP के बारे में एक और जो सेक्शन है, कुछ एक जो और टॉपिक्स हैं उनको कवर करने जा रहे हैं। तो ज़्यादा देर न करते हुए let us get into it. Students, जैसा कि हम जानते हैं कि लास्ट सेक्शन में हमने PHP के डाटा टाइप्स को डिटेल में वहाँ पर किया था और वहाँ पर जो हमारे फर्स्ट जो ब्रॉड कैटेगराइजेशन थी स्केलर डाटा टाइप्स, उनमें जो आपका एक आपका डाटा टाइप था that was string. और स्ट्रिंग डाटा टाइप आपको पता है कि स्ट्रिंग में हमारे पास जो चीज़ें जिनके ऊपर हम मैथमेटिकल ऑपरेशंस नहीं कर सकते हैं, मीन्स जो कि नंबर्स की तरह चीज़ें नहीं होती, जिनको कि हम सिर्फ as a series of characters वहाँ पर ट्रीट करते हैं, जैसे कि किसी का नाम लिखा या फिर आपने करेक्टर्स के साथ आप नंबर मिक्स वहाँ पर कर सकते हो, जिनको हम बोलते हैं the a series of alphanumeric characters, right. Ram one two three इस तरह से कॉम्बिनेशन में, और जिनको कि हम जब डिफाइन करते हैं तो हम उनको डबल कोट्स या उनके अंदर रखते हैं, राइट। उन्हीं जो आपके डाटा टाइप्स हैं स्ट्रिंग, उनको हम PHP में मैनिपुलेट करते हैं डिफरेंट प्रोग्रामिंग नीड्स के हिसाब से। जब हमने स्ट्रिंग्स के ऊपर वेरियस फंक्शंस करने होते हैं, उन्हीं फंक्शंस को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो हमारा जो question examination point of view से इस सेक्शन में कवर होने वाला है वो रहेगा explain commonly used string functions available in PHP, right. Strings को मैनिपुलेट करने के जो फंक्शंस हैं PHP में, उनको हमने इस सेक्शन में कवर करना है। तो चलिए चलते हैं string functions in PHP. Okay, there are various functions for manipulating strings in PHP. Strings को मैनिपुलेट करने के हमारे पास डिफरेंट फंक्शंस अवेलेबल रहते हैं, लेकिन उनमें से बहुत सारे वैसे फंक्शंस हमारे पास होते हैं, लेकिन जो मोस्ट कॉमनली यूज होने वाले जो फंक्शन हैं जो कि हम स्ट्रिंग्स के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं वो आपके कौन-कौन से रहेंगे। नंबर वन is strlen और ब्रैकेट फंक्शन। अब यहाँ पर str जो लिया गया है वो लिया गया है स्ट्रिंग के जो आपके शुरुआती कैरेक्टर्स हैं, str and len, That is length. तो आपका ये जो फंक्शन है वो क्या करता है, this function returns the length और number of characters including blank spaces in a string. कोई स्ट्रिंग अगर आप इस फंक्शन को देते हो तो ये वाला फंक्शन जो है उस स्ट्रिंग के अंदर नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, उनकी जो कितने उसके अंदर कैरेक्टर्स हैं और वो जो कैरेक्टर्स हैं अगर आपके पास उनमें बीच में ब्लैंक स्पेसेस हैं, खाली स्पेसेस भी हैं, तो उनको भी वो कैरेक्टर ही काउंट करेगा। ये आपने बात ध्यान में रखनी है, राइट। फॉर एग्जांपल अगर आप इसको अप्लाई करोगे अपनी PHP कोड में तो आपका कैसा रहता है, हमें ये तो सभी को पता है कि जब भी हमने PHP स्क्रिप्ट लिखनी होती है तो हमें उसको PHP के ओपनिंग और एंडिंग टैग्स के अंदर ही लिखना होता है। I think that is very much clear. तो ये आपका ओपनिंग टैग है, this is your, uh, closing tag of PHP, right. इसके अंदर हम क्या करेंगे, इको। इको आप पहले कर चुके हो। इको कमांड हम PHP में तब यूज करते हैं जब हमने अपने वेब पेज के ऊपर कोई चीज़ प्रिंट करवानी हो, लिखवानी हो, राइट। इको, और उसके बाद हमारा फंक्शन कॉल होगा कौन सा, S T R L E N, string length, right. String का एस टी आर, लेंथ का एल ई एन सिर्फ, और उसके बाद हम इसको पास करेंगे स्ट्रिंग। कौन सी स्ट्रिंग के हम जो है वो उसकी लेंथ का, अ, वहाँ पर इको करवाना चाहते हैं, तो वो जो हमने स्ट्रिंग इसको पास किया that is hello world. इसको हम प्रैक्टिकली भी डेमोन्स्ट्रेट करेंगे अपने कंपाइलर में, लेकिन फिलहाल हम इन सारे के सारे जो कॉमनली यूज्ड String Functions हैं इनको वन बाय वन हम देख लेंगे, इनकी डेफिनेशन वहाँ पर कर लेंगे और फिर इनको प्रैक्टिकली भी डेमोन्स्ट्रेट करेंगे। You need not to worry, आप इस वीडियो पे पूरी तरह से लास्ट तक बने रहिए, राइट। तो आपका ये जो आपकी यहाँ पे स्क्रिप्ट है ये आपको क्या रिटर्न करेगी, ये प्रिंट करेगी लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग। और लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग अगर आप मैनुअली यहाँ पर काउंट करोगे तो हेलो वर्ल्ड में जो बीच में खाली स्पेस है उसको भी अगर आप काउंट करोगे तो यहाँ पर जो आपकी length of the string web page के ऊपर प्रिंट होकर आएगी that will be 12, right. Second function is, अभी जो लास्ट फंक्शन था उसने सारे के सारे कैरेक्टर्स को काउंट करके आपको दिया कि इसमें कितने टोटल कैरेक्टर्स हैं इंक्लूडिंग ब्लैंक स्पेसेस। लेकिन अगर आपने किसी स्ट्रिंग में कोई आपका सेंटेंस है, बहुत सारे उसमें वर्ड्स हैं, राइट, हमें पता है कि वर्ड्स जो है वो हम क्या करते हैं, स्पेस देके अलग करते हैं उनको एक दूसरे से। अगर आपको किसी स्ट्रिंग में नंबर ऑफ वर्ड्स चाहिए, नंबर ऑफ कैरेक्टर्स अकेले अकेले नहीं, number of words, right, that is the, the, the characters दूसरे से जुड़े हुए हैं और स्पेस से एक दूसरे से अलग हुए हैं, उनको ये वर्ड वहां पर मानेगा। तो आपका जो फंक्शन आएगा वो क्या आएगा, एस टी आर फिर से वही अंडरस्कोर वर्ड अंडरस्कोर काउंट, और ब्रैकेट में हम क्या पास करेंगे, स्ट्रिंग पास करेंगे, जिसमें भी हम नंबर ऑफ वर्ड्स रिटर्न करवाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं। This function returns the number of words in a string.
फॉर एग्जाम्पल क्या करेंगे, फिर से वही आप स्क्रिप्ट लिखोगे, ओपनिंग टैग, एंडिंग टैग, और बीच में हम इको करवाएंगे S T R underscore word underscore count, string word count, right, और ब्रैकेट में इसको पास करेंगे जिस स्ट्रिंग में हम नंबर ऑफ वर्ड्स काउंट करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमने फिर से वही वाली स्ट्रिंग पास की, हेलो वर्ल्ड। तो ये वाला जो आपका कोड है ये आपका नंबर ऑफ वर्ड्स प्रिंट करवा के देगा वेब पेज के ऊपर, और वो ऑब्वियसली कितने हैं इसमें, दो, right. Then students, third string function is strrev. This stands for string reverse, right. फिर से स्ट्रिंग का str, रिवर्स का rev फंक्शन। तो जैसा कि नाम से क्लियर है, रिवर्स कर देगा स्ट्रिंग को, उल्टा लिख देगा सारे के सारे कैरेक्टर्स को, जो एंडिंग है उसको स्टार्टिंग में ले जाएगा, सारी की सारी सीक्वेंस को क्या कर देगा वो reverse. This function reverses the sequence of characters in a string, उल्टा कर देगा सारे कैरेक्टर्स को। फॉर एग्जाम्पल फिर से वही आपका PHP code, starting tag, ending tag, और फिर उसके बाद इको, फिर से इको क्या करेगा, वो प्रिंट करवाएगा। क्या करवाएगा, फंक्शन हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे strrev, और इसको स्ट्रिंग पास करेंगे हेलो वर्ल्ड की हमें इस स्ट्रिंग में जितने भी कैरेक्टर्स हैं उनको रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करवा के पेज के ऊपर शो करवाओ, right. The above code will print the string in reverse order, that is, और फिर से वैसे ही वो लास्ट वाला कैरेक्टर सबसे शुरू में और वैसे ही वो उल्टा करके उनको रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करवा के आपको दे देगा। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ऐसे फंक्शंस उल्टे सीधे की ज़रूरत क्या है, लेकिन डिफरेंट प्रोग्रामिंग नीड्स में जब आपने कोई सर्च इंजन्स में या कोई स्ट्रिंग्स को मैनिपुलेट करना है तो तरह तरह के हमारे को वहाँ पर लॉजिक लगाने की ज़रूरत पड़ती है, और वहाँ पर ये बहुत ही हैंडी टूल प्रूव होते हैं ये वाले सारे के सारे फंक्शंस। तो इनकेस अगर आप डीप प्रोग्रामिंग में जाओगे किसी भी लैंग्वेज में तब आपको इनकी इंपॉर्टेंस पता लगेगी, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग ये आपके लिए एक इंटरेस्टिंग चीज़ होनी चाहिए कि ये जो फंक्शंस हैं ये हमें स्ट्रिंग के साथ क्या-क्या करने देते हैं, right. Then is our next strpos, फिर से स्ट्रिंग पोजीशन। पोजीशन मीन्स हमें पोजीशन पता करनी है, तो पहले हम डेफिनेशन पे आते हैं। This function searches for some text in a string. हम किसी स्ट्रिंग में कोई वर्ड, कोई टेक्स्ट हम बोलेंगे कि इसको सर्च करो, राइट। और ये जो फंक्शन है जैसे ही उसको वो वाला टेक्स्ट मिलता है अगर, तो वो उसका जो वहां पर आपकी स्ट्रिंग में वो किस नंबर से स्टार्ट होती है, इंडेक्स जिसको हम कहते हैं, तो उस टेक्स्ट का स्टार्टिंग इंडेक्स हमें वो रिटर्न करता है, right. This function searches for some text in a string and returns the starting index of first match found. हम कोई वर्ड देते हैं कि इस वाले वर्ड को इसमें सर्च करो, राइट, तो हो सकता है कि वो वाले वर्ड जो है वो एक से ज़्यादा हो, तो ये क्या करेगा, उस टेक्स्ट के पहला जो उसको मैच मिलेगा उस मैच का जो स्टार्टिंग इंडेक्स है वो आपको रिटर्न करके देगा। ओके, अब इंडेक्स का मतलब है कि हम, हम जैसे लिखते हैं हेलो वर्ल्ड, तो हेलो वर्ल्ड में जो आपका फर्स्ट कैरेक्टर है that is H. Okay, तो स्टार्टिंग इंडेक्स किसका होगा, एच का। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, जैसे कि हमने अरे डाटा टाइप किया था तो वहाँ पर भी हमने कहा था कि जो आपका इंडेक्स होता है, जो आपके वैल्यूज़ होती हैं, तो पहली वैल्यू का जो नंबरिंग होगी वो एक से स्टार्ट नहीं होती है, कहाँ से स्टार्ट होती है, वो ज़ीरो से। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर हमें ध्यान में रखनी पड़ती है, राइट। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो आपका इंडेक्सिंग है वो जीरो से स्टार्ट होगी, तो आपका जो भी वर्ड है उसका जो स्टार्टिंग कैरेक्टर है वो किस नंबर पे आया, वो ये वाला जो फंक्शन है वो हमें क्या करता है, रिटर्न करता है पोजीशन को। फॉर एग्जाम्पल फिर से PHP open PHP close, right, echo फिर से प्रिंट करवाना है इसने, जो कि हमें ये फंक्शन रिटर्न करके देगा। ये फंक्शन हमें क्या रिटर्न करेगा, पोजीशन किसकी। हमने इसको बोला कि आप कौन सा टेक्स्ट सर्च करो इस स्ट्रिंग के अंदर, पूरी के पूरी के अंदर, वर्ल्ड, वर्ल्ड को सर्च करो किस स्ट्रिंग में, हेलो वर्ल्ड में, राइट। फिर हम तो हमें ये क्या देगा, स्टार्टिंग इंडेक्स। तो अब हम इसको मैनुअली यहाँ पर देखते हैं क्योंकि ये तो छोटी सी आपकी एक स्ट्रिंग है, तो यहाँ पर आप देख, देख लोगे कि अगर एच को आप जीरो देते हो तो zero one two three four, जो ब्लैंक स्पेस है that is five, and then W is at six. तो आपका ये जो वर्ड जो आपने सर्च करने के लिए बोला था इसका जो स्टार्टिंग इंडेक्स है that is six. तो ये जो आपका कोड है ये starting index of word print करके देगा और क्या प्रिंट करवाएगा वो वेब पेज के ऊपर six, right. I think that that should be very much clear. Then is next string function, string underscore replace, और फिर से रिप्लेस से, रिप्लेस is self explanatory कि किसी स्ट्रिंग को हमने ढूंढना है और किसी दूसरी चीज से उसको रिप्लेस करवाना है, राइट। तो this function replaces some text in string with the other text. हम क्या करेंगे, पहले किसी टेक्स्ट को सर्च करवाएंगे, जैसे कि हम हमारे जो नॉर्मल आपके वर्ड प्रोसेसर्स होते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होते हैं, जिसमें हम फाइंड एंड रिप्लेस करते हैं, that is something like, right, this one. For example Open close PHP open PHP close, और उसके बाद हम echo string replace, string replace function हमने वहां पर अप्लाई किया और हमने बोला कि आप इस गिवन स्ट्रिंग में वर्ल्ड जो एक टेक्स्ट है उसको सर्च करो, अगर वो मिलता है तो उसको कोमा के बाद दूसरा आर्ग्यूमेंट हम इसको देंगे कि उसको एवरी वन से रिप्लेस करो, और फिर किस स्ट्रिंग में ये काम करना है उसको लास्ट में लिखो थर्ड आर्ग्यूमेंट में, राइट। तो हमें ये जो अब कोड है ये क्या देगा, ये देगा हमें वर्ल्ड को किससे कर देगा, एवरी वन से रिप्लेस कर देगा और प्रिंट करवा देगा आपके वेब पेज के ऊपर hello world is replaced by everyone. तो यहाँ पर आपका जो वेब पेज के ऊपर प्रिंट होने वाली स्ट्रिंग होगी वो क्या होगी अब, hello everyone, right. I think that should be very much clear. So students, this was all about the commonly used string functions in PHP, जो कि हम कॉमनली यूज़ करते हैं। और भी बहुत एडवांस्ड स्ट्रिंग के जो मैनिपुलेशन फंक्शंस होते हैं अवेलेबल हमारे पास PHP में, लेकिन अभी तक जो कॉमनली यूज्ड फंक्शंस हैं वो हमने इस सेक्शन में कवर किए हैं, राइट। अब इन चीज़ों को हम प्रैक्टिकली करने के लिए फिर से कहाँ जाएंगे, हम अपने ऑनलाइन कंपाइलर के ऊपर जाएंगे और उसको करने के लिए लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि वैस उस चीज़ को हम कैसे करते हैं। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ अपने फेवरेट वेब ब्राउज़र के ऊपर। तो let me go to your Google Chrome, right. This is your Google Chrome here. यहाँ पर आपने सर्च बार में सर्च कर लेंगे आप PHP code online, right, and you will hit enter. जैसे आप यहाँ पर एंटर हिट करोगे तो सबसे पहला जो आपका W three schools dot com का PHP online compiler आएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करोगे, राइट। ये आपका ऑनलाइन प्रैक्टिस के लिए है। इन केस आप वैम्प सर्वर लोकली इंस्टॉल नहीं कर पाते हो, आपके पास कोई टेक्स्ट एडिटर नहीं है, या आपके पास जो एनवायरनमेंट है, जो एक इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट है, उसको अगर आप सेटअप नहीं कर पाते हो, या आपके पास पर्सनल पीसी नहीं है, तो आप इस चीज़ के ऊपर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। कोड इवन ये मोबाइल के ऊपर भी आपका रन कर जाएंगे, राइट। तो इस पेज पे आने के बाद हम यहाँ पर करेंगे ट्राई it yourself, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, राइट। एंड then अब यहाँ पर हमें एक रेडीमेड एक आपको स्ट्रक्चर मिल जाता है जिसपे कि आप PHP राइट कर सकते हो। इसने यहाँ पर PHP open tag है, PHP close है। तो यहाँ पर मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं क्या करूँगा, जो इसने पहले इनको मैं फ़िलहाल क्या कर देता हूँ रिमूव, और यहाँ पर मैं अपना काम शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले हम फिर से वही काम करते हैं कि आपका जो फर्स्ट फंक्शन था that was your strlen, right. तो यहाँ पर मैं करवाऊंगा इको फंक्शन लगाऊंगा strlen, S T R L E N. मुझे लेंथ पता करनी है स्ट्रिंग की, और किस स्ट्रिंग की लेंथ मुझे पता करनी है, सपोज हेलो वर्ल्ड, राइट, ठीक है। मैंने स्ट्रिंग पास ऑन कर दी है strlen फंक्शन को, तो मुझे ये नंबर ऑफ कैरेक्टर्स रिटर्न करेगा। तो मैं यहाँ पर जब इस कोड को मुझे रन करना है तो यहाँ पे मैं रन प्रेस करूँगा और आपके पास ये स्क्रिप्ट कंपाइल हो गए। अब यहाँ पर हमारे पास एक एरर आ रही है, ये आपने ध्यान रखना है इन एरर मैसेजेस के ऊपर भी, क्योंकि यहाँ पर मैं जो इस स्ट्रिंग को जो डबल कोट्स हैं उसको क्लोज करना यहाँ पर मैं भूल गया था, इसलिए इसने क्या दिया, यहाँ पर मुझे एरर थ्रो की। मैंने इसको करेक्ट करके फिर से मैं इसको क्या करवाता हूँ, run, and you are there. इसने आपको इस स्ट्रिंग में नंबर ऑफ कैरेक्टर्स काउंट करके तो आपको वो नंबर पेज के ऊपर प्रिंट करवा दिया। मैनुअली आप देख सकते हो, एच से आप अगर स्टार्ट करोगे तो कितने नंबर कैरेक्टर्स हैं इसमें, 1 2 3 4 5, blank space 6 7 8 9 10 11 12। That's very much okay. ये ब्लैंक स्पेसिस को भी काउंट करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपने चीज़ ध्यान में रखनी है। Then students we come on to the second string function, वो, वो, वो था हमारा star word count. Star word count में फिर से हम करेंगे इको, राइट, और उसके बाद हम फंक्शन देंगे S T R underscore word underscore count, और हमारे ब्रैकेट स्टार्ट होगा, सेमी कॉलन से हर एक स्टेटमेंट एंड होती है, हमें पता है, और हम यहाँ पर डबल कोट्स देंगे और यहाँ पर फिर से हम लिखेंगे हेलो वर्ल्ड, ये स्ट्रिंग हमने उसको पास करवाई, राइट। तो यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि जो हेलो वर्ल्ड स्ट्रिंग है इसके जो नंबर ऑफ वर्ड्स हैं इसमें उसको काउंट करके हमारे पेज के ऊपर प्रिंट करवाओ। तो let us run this script, run, and you are there. इसने हमें इसमें नंबर ऑफ वर्ड्स प्रिंट करवा के दे दिए हैं। इसमें कितने नंबर ऑफ वर्ड्स हैं, 2, right. Then students let us come on to the next function, string function, and that is string reverse, right. तो हम यहाँ पर S T R and R E V, ये हमारा क्या है, फंक्शन है, और हम ये जो आपका स्ट्रिंग रिवर्स है ये क्या करता है, आपके जो पूरी की पूरी स्ट्रिंग है उसको क्या करता है, रिवर्स करके प्रिंट करवाता है, राइट, उल्टा बिल्कुल। तो हम यहाँ पर इसको स्ट्रिंग पास ऑन करेंगे फिर से हेलो वर्ल्ड, राइट, और अब हम इसको रन करवाते हैं तो देखते हैं ये हमें क्या आउटपुट देता है वहाँ पर, एंड that is there. इसने बिल्कुल जो आपके कैरेक्टर्स हैं, जो लास्ट वाला जो हमारा साइन ऑफ एक्सक्लामेशन वहाँ पर था उसको शुरू में ला दिया, और आपका जो पहले वाला था वो सबसे लास्ट में चला गया एच। तो इसने पूरी की पूरी स्ट्रिंग को क्या कर, कर दिया, रिवर्स करवा के आपके लिए प्रिंट करवाया।
Then students we come on to next function that is strpos, right, string position. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हम पहले देखेंगे कि किस स्ट्रिंग में हमें कोई टेक्स्ट सर्च करवाना है, तो वो स्ट्रिंग हम पास करते हैं कौन सी, हेलो वर्ल्ड, और उसके बाद हमें जो टेक्स्ट उसमें सर्च करवाना है that is world, हमें वर्ल्ड को इसमें सर्च करवाना है और वर्ल्ड को सर्च करके ये उसका इंडेक्स नंबर, स्टार्टिंग इंडेक्स हमें प्रिंट करेगा। तो हम इसको करवाते हैं रन, और आप यहाँ पर देख रहे हो कि इसने हमें क्या रिटर्न करके दिया, सिक्स सिक्स। कैसे? हमने कहा कि हेलो वर्ल्ड में वर्ल्ड सर्च करना है, तो वर्ल्ड का स्टार्टिंग इंडेक्स मीन्स फिर से जो आपका इंडेक्स है नंबरिंग, वो कहाँ से स्टार्ट होती है, आपकी किसी भी स्ट्रिंग के कैरेक्टर्स की जब हम बात करते हैं तो वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है, तो zero one two three four and five blank space and six. तो डब्ल्यू जो स्टार्टिंग है उसका स्टार्टिंग इंडेक्स क्या है इस वर्ल्ड वर्ड का क्या है वो सिक्स, इसलिए हमने यहाँ पर क्या ऑब्टेन किया सिक्स। इसने हमें क्या प्रिंट करके दिया यहाँ पर six, that is the starting index of the text which we searched for in the given string, right. Then we come on to our next uh, function, and our next function is string replace. तो वो आपका कैसे आएगा, S T R underscore replace, अभी हमने किया है इसकी डेफिनेशन स्ट्रिंग रिप्लेस। अब स्ट्रिंग रिप्लेस में हम क्या करेंगे कि हम कोई स्ट्रिंग सर्च करेंगे, कोई टेक्स्ट, राइट, और उसके बाद जैसे मान लीजिए मुझे फिर से हेलो वर्ल्ड में ही करना है, लेकिन मैं पहले करूंगा कि मुझे क्या सर्च करना है वहां पर वर्ल्ड, और उसको किससे रिप्लेस करना है, दूसरे आर्गुमेंट में वो आएगा वर्ल्ड को मुझे रिप्लेस करना है एवरी वन से, ओके, किस में करना है, कौन सी स्ट्रिंग में करना है, वो लास्ट आर्गुमेंट हम यहाँ पर पास करेंगे, हम लिखेंगे hello world and sign of exclamation suppose, okay. हमें क्या किया, हमें सर्च करना है कौन सा टेक्स्ट, वर्ल्ड किस में, सॉरी किससे उसको रिप्लेस करना है, एवरी वन से, कौन सी स्ट्रिंग में ये काम करवाना है, हेलो वर्ल्ड में, ओके। तो let me run it and you are there. हमारी जो स्ट्रिंग थी that was hello world, लेकिन इसने क्या किया, वर्ल्ड को सर्च किया और उसको किससे रिप्लेस किया, एवरी वन से, और हमें क्या प्रिंट करवा के दिया वहां पर, हेलो एवरी वन, राइट। तो students that was all about these basic String Functions which are used in PHP, right. तो आज के वीडियो में इतना ही, जिसमें कि हमने क्या किया, PHP में जो हमारी स्ट्रिंग्स होती हैं डाटा टाइप, उनको मैनिपुलेट करने के हमने जो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होते हैं फंक्शंस, String Functions, उनको हमने बारी बारी से किया और बाद में हमने उनको ऑनलाइन कंपाइलर के ऊपर प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट भी किया। तो आप भी पक्का इनको करिए and this is a sheer fun. आपको मज़ा आएगा जब आपकी स्क्रिप्ट रन होगी। आप अलग अलग स्ट्रिंग्स के ऊपर ये वाले फंक्शंस आप इस्तेमाल करो और आउटपुट जब आपकी सही आती है तो आप उसको एंजॉय कर सकते हो और आपका जो ये टॉपिक है वो बड़ी अच्छी तरह से तैयार भी हो जाएगा। तो I think कि आपको ये वाले फंक्शंस अच्छी तरह से समझ आए हैं। आ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो पक्का कमेंट करें और साथ साथ में आप इन सारी चीज़ों को नोट्स के रूप में मेंटेन करते रहें, क्योंकि ये strictly according to HP board of school education का जो Computer Science का लेटेस्ट सिलेबस है उसके स्ट्रिक्टली अकॉर्डिंग आपका ये सारा का सारा कंटेंट है। तो अगर आप इन चीज़ों को नोट्स की फॉर्म में मेंटेन करते हो, क्वेश्चन आंसर्स की फॉर्म में मेंटेन करते हो, तो डेफिनेटली आपको इससे बाहर क्वेश्चन पेपर में कुछ भी नहीं आने वाला, सारा इसी से आपका पेपर आने वाला है। तो students, that's all for this video today. See you soon in the next video. Until then, keep revising, keep studying. Have a nice time. Goodbye.